Hi friends, welcome to my channel Stock Rider. So friends, stock analysis video में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे सिप्ला लिमिटेड इस स्टॉक के बारे में। 52 वीक का हाई है 1005, 52 वीक का लो है 706। क्वांटिटी आज के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड हुई है सत्तर लाख आठ हज़ार उनचास। डिलीवरी क्वांटिटी पैंतीस लाख पैंतालीस हज़ार तीन सौ। परसेंटेज ऑफ डिलीवरी 50.59। एक न्यूज है इस स्टॉक के बारे में, Cipla Q two PAT seen up 20.3% Y O Y to rupees seven ninety three point four crore. Prabhudas Lilladher. तो प्रभुदास लीलाधर एक ब्रोकरेज हाउसेज से हैं और इन्होंने एक्सपेक्ट किया है कि जुलाई टू सितंबर का जो क्वार्टर है उसमें जो अर्निंग्स आएंगी, जो रिजल्ट्स आएंगे वो सिप्ला के 20.3% वाई ओ वाई ग्रोथ के साथ आएंगे। यानी कि ये स्टॉक, यानी कि ये कंपनी अपना जो प्रॉफिट है वो 793.4 करोड़ नेट प्रॉफिट के साथ में दिखाएगी। ये एक्सपेक्टेशन है। ये न्यूज जाकर आप money control dot com website पर पढ़ सकते हैं। कंपनी के बारे में बात करेंगे, मार्केट कैप है 73,833 करोड़ की, डेट है 1756 करोड़ का, pledge percentage zero. Share holding pattern की बात करेंगे, लास्ट थ्री क्वार्टर में प्रमोटर्स की 36.70 से 36.72 बढ़ी है, एफ आई आईज़ की 22.09 से 24.83 बढ़ी है, डी आई आईज़ की 17.96 से 16.24 कम हुई है, पब्लिक यानी रिटेलर्स की 23.25 से 22.21 कम हो गई है। यह है इस स्टॉक का वनडे का चार्ट, आरएसआई चल रही है 37। यह है इस स्टॉक का वीकली चार्ट, वीकली चार्ट में आरएसआई है 49 और यह है इस स्टॉक का वन आवर का चार्ट जिसमें आरएसआई चल रही है 36। कुल मिला के ना तो ओवर बॉट है ना ओवर सोल्ड है, बीच में है अभी। तो अभी इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, कंटिन्यू 4 दिन से फॉल आ रहा है, आज थोड़ा रिवर्स किया, एक हैमर टाइप ऑफ कैंडल बना दी है इस स्टॉक ने और आज ये स्टॉक 916.05 यहाँ पे बंद हुआ है। तो जो लोग इस स्टॉक में ऊपर के लेवल पे इन्वेस्टेड हैं प्लीज़ इन्वेस्ट रहिए, या फिर आपको एक्यूमुलेशन करना है या एवरेज करना है तो पहले इसको अपने लेवल पे आने दीजिए, तब एक्यूमुलेट कीजिए। आज कुछ टेलीग्राम मेंबर्स ने पूछा था कि सर सिप्ला 900 के आसपास आ जाए बाय कर ले, तो उस टाइम पे जब मैं एनालिसिस कर रहा था तो मुझे इसका जो सपोर्ट है वो नीचे 887 के आसपास में दिखा, तो मैं वेट कर रहा था कि ये स्टॉक नीचे आएगा तो 887 पे मैं अनाउंस करूंगा कि आप बाय कर सकते हैं। लेकिन ये स्टॉक 898 यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया, उसके बाद से ऊपर चला गया। बट अभी भी मैं इस स्टॉक में एंट्री नहीं लूँगा क्योंकि 3 डेज कंटिन्यू फॉल हुआ है। अभी ये पहली कैंडल इसने हैमर बनाई है। जनरली स्टॉक्स क्या करते हैं, 3-4 दिन एक सेलिंग आई, उसके बाद से एक ग्रीन कैंडल बनाई, देन उसके बाद से फिर रिवर्स हो जाते हैं नीचे की तरफ। तो अभी जो लोग इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री देख रहे हैं, 924 का लेवल ऊपर की तरफ ब्रेक करने देना। अगर ब्रेक करके सस्टेन करता है तो सस्टेन देखेंगे कैसे, 15 मिनट की कैंडल देख लीजिए या 1 आवर की कैंडल जाके देख लीजिएगा। अगर वो सस्टेन कर रही है, वहाँ पे ग्रीन कैंडल बन रही है तो ही आप एंट्री लेना, अदरवाइज अगर उसने रेड कैंडल बना दी और नीचे आ गया तो फिर उसके बाद से स्टॉक 987 ही आएगा, और अगर इसने 987 ब्रेक किया नीचे तो 872 भी आ जाएगा। तो ये इसके नीचे के दो सपोर्ट हैं। अगर ये सस्टेन कर जाता है और ऊपर निकल जाता है, 924 का लेवल ब्रेक करके ऊपर निकल जाता है, तो फिर इसके ऊपर के टारगेट्स होंगे 954, 976 और इसका जो है ऑल टाइम हाई है 1005। जैसा कि अभी ये न्यूज आई है, ब्रोकरेज हाउसेज ने एक्सपेक्ट किया है इसका प्रॉफिट, अच्छा प्रॉफिट आएगा, तो हो सकता है स्टॉक 924 का लेवल क्रॉस करके ऊपर निकल जाए। पहले इसे कल के ट्रेडिंग सेशन में आप वॉच कीजिए, अगर ऐसा कुछ होता है 924 का लेवल ऊपर ब्रेक करके निकलता है, आप एंट्री ले सकते हैं, लेकिन थोड़ा कॉशन के साथ में, क्योंकि अभी ये स्टॉक थोड़ा कंसोलिडेट करेगा, या तो नीचे आएगा या फिर ऊपर जाएगा। तो अभी ये स्टॉक अगर नीचे आता है तो नीचे के सपोर्ट आपको पता ही है, लेना है नहीं लेना है वो आप पे डिपेंड है, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी इस स्टॉक की बेस्ट एनालिसिस। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कोई क्वेरी क्वेश्चन है आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके पोस्ट कीजिए, जल्द से जल्द उसका रिप्लाई कर दूंगा। और मेरा टेलीग्राम चैनल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you friends, thanks a lot, bye bye for now.